और वो है एपीकल्चर। तो हम एपीकल्चर आज पढ़ेंगे। लिखते जाइए साथ साथ।
Yes sir.
Okay सिया तुम्हारा हो गया? हुआ?
Yes sir.
ओके हुआ?
Yes sir.
ओके सिया आपका हुआ? यस हो गया?
Yes sir.
ये हो गया? हो गया होगा ना ये लिख के आपका?
Yes sir.
ठीक है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे ये चैप्टर तो आज फिनिश्ड हो जाएगा आप लोगों का, और कोई चैप्टर बचा है आपका बायो में? क्योंकि कल हमारा एक Lecture है, तो मैं चाहता हूँ कि अगर कोई रिवीजन आपको अगर करना है तो वो कर सकते हैं। मतलब आप लोग पढ़ के आइए, वो एक Lecture में हम सिर्फ डिस्कस करेंगे कि क्या है क्या नहीं है। वैसे कोई चैप्टर बचा है आपका जैसे कोई लेने लायक है, जैसे जूओ में बताइए।
बायोटेक्नोलॉजी हो गया ना आप लोगों का?
सर वही चैप्टर का रिवीजन करना।
कौन सा प्रिंसिपल वाला कि एप्लीकेशन वाला?
जा प्रिंसिपल।
प्रिंसिपल वाला।
Yes sir.
तो ठीक है, तो कल हम बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल वाले का करना है कि रिवीजन करना है वो बता दीजिए। मतलब चैप्टर ऐसे करवाना है पूरा आपको कि उसका रिवीजन करवाना है? क्योंकि एक Lecture हमारा मंडे है और एक हमारा Lecture है संडे को। तो अगर करना है तो मैं आपको मंडे को वो चैप्टर आधा कर, मतलब कल दो तीन टॉपिक पढ़ा दूँगा और संडे को रिमेनिंग टॉपिक्स पढ़ा दूँगा। अगर रिवीजन करना है तो कल एक बार में डिस्कस करेंगे, जो आपके डाउट्स रहेंगे वो मैं बताऊँगा आपको। बताइए, रिवीजन करना है? यस निकिता,
सर पूरा ही करा दीजिए।
ठीक है चलेगा। कल मैं फिर आप लोगों को बायोटेक्नोलॉजी का जो भी है वो कराता हूँ और जो रिमेनिंग टॉपिक है वो मैं संडे को कराता हूँ आपको। बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल ना,
Yes sir.
ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं। ठीक है, अब यहाँ देखिए, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला था कि ये जो चैप्टर है आपके एनसीईआरटी बुक में, चैप्टर का नाम है strategies in enhancement in food production, कि फूड को ज्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूस करने के लिए क्या क्या है। तो एक तो प्लांट ब्रीडिंग हाइब्रिडाइजेशन जो कि आप बॉटनी में पढ़ रहे हो, दूसरा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी आप यूज कर रहे हो, है ना, single cell protein, sewage treatment, वो भी आप लोग ने पढ़ा हुआ है। फर्मेंटेशन वाला जो चैप्टर है, फर्मेंटर टैंक वगैरह, याद आ रहा है कुछ? चैप्टर तीन पार्ट में डिवाइडेड है और हम इस चैप्टर का थर्ड सेक्शन पढ़ रहे हैं, Animal Husbandry. तो इस चैप्टर का पहला सेक्शन जो है वो प्लांट ब्रीडिंग है, हाइब्रिडाइजेशन, जो कि नॉर्मन ई बोरलॉग ने किया था, है ना। एक प्लांट के जीन्स को दूसरे प्लांट के जीन्स के साथ फ्यूज करके वैरायटीज ऑफ प्लांट प्रोड्यूस की थी। तो Animal Husbandry का जो एक पार्ट है बचा हुआ अभी, दैट इज एपीकल्चर, जिसको हम बी कीपिंग भी कहते हैं। देखिए, ओके, सबसे पहले बी कीपिंग का एक दूसरा नाम है एपीकल्चर। इसका मतलब क्या हो रहा है कि हम हनी बी को पाल रहे हैं ताकि हमको उनसे क्या मिल सके, हनी मिल सके। लिखा है meaning rearing of honey bee to obtain honey. मुझे बताओ रेयरिंग का मतलब क्या मैंने बताया था?
पालना। तो हम हनी बी को पालते हैं ताकि हमको उससे हनी मिल सके। और तुम्हें पता है कि हनी जो होता है बहुत ज्यादा यूजफुल है, क्योंकि हनी जो होता है वो कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में काम आता है, क्रीम्स, फेशियल क्रीम्स वगैरह बनाने के लिए। हनी जो है मेडिसिन वगैरह बनाने के लिए काम आता है, है कि नहीं? ब्लड प्यूरिफायर है, नेचुरल शुगर है। तो हनी के बहुत फायदे हैं, इसके लिए ये किया जाता है। <clears throat> हनी के अंदर कभी कभार पूछ लेते कि कौन सा शुगर होता है, तो वो होता है सुक्रोज। सुक्रोज आपको याद होगा कि ये ग्लूकोज और फ्रुक्टोज से बना हुआ है। मैं इधर साइड में लिख भी दे रहा हूं कि ये जो है ग्लूकोज और फ्रुक्टोज से बना हुआ है, एक टाइप का डाइसैकेराइड है, दो शुगर से बना हुआ है ये, ग्लूकोज और फ्रुक्टोज से, सुक्रोज। और सुक्रोज जो है ये एक नेचुरल शुगर है, ये शुगर केन जूस में भी होता है, है ना, बाकी के भी उसमें होता है। यहाँ पे हनी बी के बारे में मैंने लिखा है कि हनी बी की तीन प्रॉपर्टी, एक तो वो कॉलोनीज में रहती है, कॉलोनीज में मतलब झुंड में रहती है, आपने हमेशा देखा होगा गुच्छे में रहती है हनी बी, मधुमक्खियां झुंड में रहती है एकदम, पहली प्रॉपर्टी। दूसरी property division of labour. Division of labour का मतलब है कि काम बटा हुआ है। काम बटा हुआ है मतलब कुछ झुंड, मतलब एक बड़ा सा झुंड है हनी बी का, उसमें एक ग्रुप खाना पका रही है, खाना ला रही है, एक ग्रुप कुछ दूसरा काम कर रही है, एक ग्रुप प्रोटेक्शन दे रही है। तो काम बटा हुआ है कि ये ग्रुप का दूसरा काम है, इसका अपना काम है, इसका दूसरा काम है, ऐसा है। कोई समझ रहे हो? और यहाँ पे एक जो एक पॉइंट आ गया पॉलीमॉर्फिज्म। पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे <clears throat> तीन अलग अलग टाइप की हनी भी होती है। पॉली का मतलब होता है मैनी, पॉली का मतलब क्या होता है? मैनी। मॉर्फिज्म का मतलब होता है स्ट्रक्चर, मतलब बहुत सारी अलग अलग स्ट्रक्चर की हनी भी मौजूद है। देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है वर्कर, ड्रोन, क्वीन, आपको नेक्स्ट स्लाइड पे दिखेगा, ये वाले स्लाइड पे। तीन, तीनों की तीनों हनी बी का क्या साइज एंड शेप सेम है कि अलग अलग है? अलग अलग है। तो जो सबसे बड़ी वाली होती है ना, उसे हम कहते हैं क्वीन, वो फीमेल ही है। और जो सबसे छोटी वाली होती है वो होती है वर्कर। वर्कर का ही काम होता है फूल के ऊपर बैठ के फूल में से रस को सक करना, रस निकालना और हनी बना के डिपॉजिट करना। क्वीन कुछ भी काम नहीं करती, ये महारानी है एकदम, समझ रहे हो आप? क्वीन जरा भी काम नहीं करती, ये साइज में सबसे बड़ी होती है। पर जो भी काम करते हैं वो कौन करते हैं? वर्कर करते हैं।
वर्कर क्या क्या काम करते हैं? फूल में से नेक्टर को सक करेंगे। नेक्टर मतलब रस, फूल के अंदर के रस को हम क्या कहते हैं? नेक्टर। तो फूल पे बैठ के नेक्टर को, रस को सक करेंगे। सक मतलब चूसेंगे उसको, ऐसे अंदर लेंगे और हनी बना के डिपॉजिट करेंगे। हनी भी कोम का प्रोटेक्शन करेंगे। जबकि ड्रोन जो होता है ना, ये मेल होता है। ड्रोन का काम कुछ नहीं है, ये खाली फीमेल के साथ मीटिंग करने के लिए होता है, सिर्फ मीटिंग करने के लिए होता है। तो क्या है कि काम बटा हुआ है, मतलब सभी हनी बी का साइज एंड शेप एक जैसा नहीं है, अलग अलग है। इसके लिए हम इसको क्या बोल रहे हैं? पॉलीमॉर्फिज्म। ये देखिए, और पॉलीमॉर्फिज्म की वजह से आ गया डिवीजन ऑफ लेबर। किसी का काम मीटिंग करना है, किसी का काम प्रोटेक्शन करना है, किसी का काम खाली देखना है, ये होता है। तो डिवीजन ऑफ लेबर का मतलब होता है कि काम जो है वो अलग अलग लोगों में बटा हुआ है, इसका अपना काम, उसका दूसरा काम, इसका अपना तीसरा काम। और इसके वजह से क्या हो गया कि उनका स्ट्रक्चर भी कैसा है, तीन अलग अलग फॉर्म में स्ट्रक्चर है, वर्कर, ड्रोन, क्वीन। बताओ ये समझ में आ रहा है?
Yes sir.
ठीक है। अब यहाँ पे बताया कि हैप्लो डिप्लॉइडी सेक्स डिटर्मिनेशन है इनका, इसका मतलब क्या होता है? अब यहाँ पे अगर आपने देखा होगा तो मैंने लिखा है कि क्वीन और वर्कर दोनों के दोनों डिप्लॉयड है, क्वीन भी डिप्लॉयड है, वर्कर भी डिप्लॉयड है। तो जो डिप्लॉयड होते हैं ना वो फीमेल होते हैं, और जो हैप्लॉयड होते हैं वो मेल होते हैं। तो ये भी फीमेल है और वर्कर भी फीमेल है, पर ड्रोन क्या है? ड्रोन है मेल, ये मेल है। तो यहाँ पे हम सेक्स को डिटरमाइन क्रोमोसोम के नंबर पे नहीं करते। जैसे कि हम, अ, मेल और फीमेल में, ह्यूमन में कैसे मेल बोलते हैं तो एक्स वाई, फीमेल बोलते हैं तो एक्स एक्स, राइट, फीमेल बोलते हैं तो एक्स एक्स, मेल बोलते हैं तो एक्स वाई। तो हमारे केस में कैसा है कि क्रोमोसोम सेक्स क्रोमोसोम के बेसिस पे हम डिटरमाइन करते हैं कि सेक्स क्रोमोसोम अगर दोनों भी एक्स है तो फीमेल, और एक एक्स और एक वाई है तो मेल। पर इनके केस में हम सेक्स को डिटरमाइन करते हैं on the basis of sets of chromosome. Sets of chromosome का मतलब क्या है?
जैसे कि वन सेट ऑफ क्रोमोसोम होता है तो वो हैप्लॉइड होता है, टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम होता है तो वो डिप्लॉइड होता है। समझ रहे हो? ये बेसिक चीज है, आपने जेनेटिक्स में पढ़ी होगी।
Yes sir.
हाँ, तो one set of chromosome haploid, two sets of chromosome मतलब डिप्लॉइड, मतलब यहाँ पे जोड़ी में है क्रोमोसोम। तो इनके केस में हम सेक्स को डिटरमाइन करते हैं हैप्लॉइड और डिप्लॉइड के बेसिस पे। इसके लिए इसको हम हैप्लो डिप्लॉइड सेक्स डिटर्मिनेशन कहते हैं, क्योंकि हैप्लॉइड वाले जो होते हैं वो मेल होते हैं, डिप्लॉइड वाले जो होते हैं वो फीमेल होते हैं। तो यहाँ पे हम सेक्स क्रोमोसोम के बेसिस पे आइडेंटिफाई नहीं कर रहे हैं। मेल और फीमेल को आप ह्यूमन की तरह सेक्स क्रोमोसोम के बेसिस पे आइडेंटिफाई नहीं करते। किसके बेसिस पे आइडेंटिफाई करते हो मेल और फीमेल को? क्रोमोसोम के सेट्स के बेसिस पे। अगर एक सेट है तो मेल, दो सेट है तो फीमेल, ठीक है। मतलब हैप्लॉइड मतलब मेल, मतलब डिप्लॉइड, ठीक है, याद रखना। ये जो लिखा है याद रखो कि एक मधुमक्खी का जो छत्ता होता है, घर होता है जो, उसमें उसको हाइव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हाइव। हाइव मतलब घर। तो एक हाइव में, हाइव मतलब मधुमक्खी का छत्ता, उसमें एक ही क्वीन होगी, एक से ज्यादा क्वीन कभी नहीं होती। एक क्वीन और लगभग कितने ड्रोन होंगे? हजार। और वर्कर कितने होंगे? छह हजार। तो वर्कर का नंबर सबसे ज्यादा होता है। तो याद रखना कि एक हाइव में एक ही क्वीन, एक से ज्यादा कभी क्वीन नहीं होती। एक हजार ड्रोन और लगभग छह हजार वर्कर, ये नंबर याद रखना। इसके बेसिस पे आपको मैंने बता दिया, अभी कुछ भी नहीं पढ़ा है। यहाँ पे मैंने क्या बताया पहले स्लाइड में आपको कि हनी बी के पालने, हनी बी या हनी बी को आप पाल रहे हो ताकि आपको उनसे हनी मिल सके। फिर मैंने बताया कि देखो इसी को हम एपीकल्चर या बी कीपिंग कहते हैं।
फिर मैंने आपको बताया कि हनी बी की क्या क्वालिटी है कि वो कॉलोनी में रहती है, झुंड में। तीन अलग अलग टाइप की हनी बी है, इसके लिए पॉलीमॉर्फिज्म, अलग अलग स्ट्रक्चर की हनी बी अवेलेबल, और सबका काम भी अलग अलग है, इसके लिए डिवीजन ऑफ लेबर। फिर मैंने बताया सेक्स को कैसे डिटरमाइन कर रहे हो, हैप्लॉइड है तो मेल, डिप्लॉइड है तो फीमेल, इसके लिए हैप्लो डिप्लॉइड सेक्स डिटर्मिनेशन कहते हैं। और लास्ट बताया क्या, एक मधुमक्खी का जो घर होता है, छत होता है, उसमें ऑन एन एवरेज एक ही क्वीन होगी, हजार ड्रोन होंगे और छह हजार वर्कर होंगे। नेक्स्ट स्लाइड पे आता हूं। फिर क्वीन के बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन दिए है। अब एक चीज याद रखिए, मैं आपको एक नए स्लाइड पे लेके जाता हूं और यहां पे दिखाता हूं कि क्या हो रहा है। कि मान लो कि ये क्वीन है और ये ड्रोन है। तुमको पता है कि क्वीन डिप्लॉयड होती है और ड्रोन क्या होता है, हैप्लॉइड होता है। अब क्वीन मियोसिस के जरिए, मियोसिस के जरिए, मियोसिस तो तुमको पता है रिडक्शनल डिवीजन है, तो वो गैमेट्स बनाएगी और दोनों के दोनों में गैमेट्स क्या होंगे, हैप्लॉइड होंगे, जिसे हम क्या कहेंगे, ओवम। इसको भी क्या कहेंगे, ओवम कहेंगे, क्योंकि gametes are always haploid in nature. हमेशा गैमेट्स क्या होते हैं नेचर में, हैप्लॉइड होते हैं। ये बने हैं गैमेट्स, गैमेट्स हमेशा नेचर में हैप्लॉइड होते हैं। तो ड्रोन, ड्रोन को भी तो हैप्लॉइड गैमेट बनाना है, जिसको मैं स्पर्म बोलूंगा, क्योंकि मेल गैमेट को हम स्पर्म कहते हैं, फीमेल गैमेट को ओवम कहते हैं। तो मेरे को बताओ कि यहां पे कौन सा डिवीजन हुआ होगा, माइटोसिस हुआ होगा कि मियोसिस हुआ होगा? बताइए निकिता या सिया, माइटोसिस हुआ होगा यहां पे कि मियोसिस हुआ होगा?
क्वेश्चन आ रहा है समझ में निकिता?
Yes sir.
तो बताइए क्या है, माइटोसिस की मियोसिस? आंसर होगा
Sir mitosis.
यस, क्योंकि माइटोसिस होता है इक्वेशनल डिवीजन। जितना क्रोमोसोम मदर सेल में है उतना ही क्रोमोसोम डॉटर सेल में है, जबकि मियोसिस होता है रिडक्शनल डिवीजन, क्योंकि यहाँ पे टू सेट्स था मदर सेल में तो डॉटर सेल में एक सेट ही हो गया, क्रोमोसोम का नंबर रिड्यूस हो गया। तो ज्यादा करके गैमेट्स मियोसिस के जरिए बनते हैं, पर आप पहली बार पढ़ रहे हो कि ये जो गैमेट बन रहा है वो माइटोसिस के जरिए बन रहा है, क्योंकि इस गैमेट को बनाने वाला जो पेरेंट था वो पेरेंट खुद ही हैप्लॉइड था, समझ रहे हो? वो पेरेंट खुद ही हैप्लॉइड है तो उसका गैमेट तो हैप्लॉइड होने के लिए माइटोसिस ही हो रहा है। समझ में आया ये चीज? बताइए। ठीक है, ये चीज समझ में आया कि नहीं आया कि मैं रिपीट करूं वापस? यस निकिता सिया, वापस रिपीट करूं?
Sir आ गया। No sir.
ओके, अब क्या होगा, ये दोनों फ्यूज हो जाएंगे, जिसको हम बोलते हैं फर्टिलाइजेशन। और फर्टिलाइजेशन से दोनों फ्यूज हो जाएंगे तो बन जाएगा डिप्लॉइड जाइगोट, और ये डिप्लॉइड जाइगोट से आगे जाके फीमेल बन जाएगी जो कि वर्कर होगी, और वर्कर फीमेल है, आपको पता है वर्कर भी क्या है, फीमेल है। अब आप लोग सोचेंगे कि ये तो क्वीन भी बन सकती थी, क्योंकि क्वीन भी तो डिप्लॉइड है, तो मैंने वर्कर क्यों लिखा? तो ऐसा है कि इन्हीं सभी वर्कर में से कोई एक वर्कर क्वीन बनती है। वो क्वीन कब बनती है? जब सभी वर्कर अपने अंदर एक केमिकल बनाते हैं जिसको बोलते हैं रॉयल जेली। तो किसी एक वर्कर के अंदर जब बाकी के वर्कर लोग रॉयल जेली डालते हैं तब वो वर्कर क्या बन जाएगी, क्वीन बन जाएगी।
तो बोलने का मतलब क्या है कि पहली बार जब ये डिप्लॉयड बने तो पहली बार जो भी फीमेल बनती है वो क्या बनेगी? वर्कर बनेगी। अब मान लो कि 6000 वर्कर है, अब ये 6000 में से कोई एक वर्कर सिलेक्ट किया जाएगा कि हाँ भाई ये वर्कर है, और उस वर्कर के माउथ में बाकी की जितने भी वर्कर है वो रॉयल जेली बना के डालेंगी। तो वो जो रॉयल जेली है वो जब एक किसी वर्कर के अंदर जाएगा तब वो वर्कर क्या बन जाएगी? क्वीन बन जाएगी। बोलो आ रहा है समझ में ये?
Yes sir.
याद रखना ये चीज। तो ये वर्कर्स लोग सब लोग मिलके डिसाइड करते हैं कि हमारा नेता कौन होगा, मतलब हमारे क्वीन कौन होगी। बट ये तो फर्टिलाइज हुआ ही नहीं, ये अभी भी अनफर्टिलाइज ओवम है, तो ये आगे जाके क्या बन जाएगा? ड्रोन बन जाएगा, जो कि मेल होगा। और इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं पार्थेनोजेनेसिस। पार्थेनोजेनेसिस मैं थोड़ा बड़ा लिख देता हूं। पार्थेनोजेनेसिस एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें वो क्या बन रहा है? मेल बन रहा है, ड्रोन बन रहा है। एक अनफर्टिलाइज एग से मेल पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बन रहा है, उस प्रोसेस को पार्थेनोजेनेसिस कहते हैं। बताओ ये चीज समझ में आया? इसको नोट डाउन कर लो आप लोग, ये ऐसे नोट डाउन,
Yes sir.
ठीक है। अब यहां देखिए, अब यहां पे मैंने क्वीन के बारे में डिस्क्रिप्शन दिया है कि क्वीन क्या है। तो मैंने बताया कि क्वीन देखो डिप्लॉयड है, जैसे तुम लोगों ने पहले ही पढ़ा था, क्योंकि क्वीन और वर्कर दोनों की दोनों फीमेल होती है और दोनों की दोनों डिप्लॉयड है। मतलब फीमेल यहाँ पे डिप्लॉयड होती है और मेल क्या होता है? हैप्लॉयड होता है। तभी तो सेक्स डिटर्मिनेशन को हम हैप्लोडिप्लॉइडी सेक्स डिटर्मिनेशन कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम सेट्स ऑफ क्रोमोसोम के बेसिस पे आइडेंटिफाई कर रहे हैं। फीमेल है फर्टाइल, क्वीन क्या होती है? फर्टाइल होती है। ये ही सबसे, यही बच्चे प्रोड्यूस कर सकती है। देखो वर्कर भी फीमेल है, पर वर्कर बच्चे प्रोड्यूस नहीं कर सकती।
वर्कर का लाइफ स्पैन सबसे कम होता है, 40-50 दिन का ही होता है। और वर्कर का साइज इतना छोटा है कि ये बच्चों को अंदर रख नहीं सकते। क्वीन का साइज देखो बड़ा है, तो ये प्रेगनेंसी को अफोर्ड कर सकती है। तो याद रखना कि दोनों की दोनों फीमेल है, पर वर्कर जो होते हैं बहुत सारे डिफरेंस है। इनका साइज छोटा है, क्वीन का साइज बड़ा है। वर्कर जो होते हैं इनका लाइफ स्पैन 40-50 दिन का होता है, इनका लाइफ स्पैन एक डेढ़ साल का, कुछ महीनों का होता है इनका। समझ रहे हो आप? तो ये मेजर डिफरेंस आपको याद रखना है। और ये लोग, तीसरा डिफरेंस कि वर्कर लोग स्टराइल होते हैं। वर्कर क्या होते हैं? स्टराइल। स्टराइल का मतलब है कि ये लोग कभी भी बच्चे प्रोड्यूस नहीं कर सकते। ये लोग फर्टाइल होते हैं, ये बच्चे दे सकते हैं क्योंकि इनका बॉडी बड़ा है, तो ये अफोर्ड कर सकते हैं प्रेगनेंसी को, बेबीज को रख सकते हैं। तो इसके लिए मैंने लिखा है फीमेल फर्टाइल है। और यूजुअली ये फीमेल्स क्या खाती है? हनी नहीं खाती है, रॉयल जेली खाती है। मैंने क्या कहा था, बाकी के सभी वर्कर्स रॉयल जेली भी बनाते हैं अपने अंदर। रॉयल जेली बना के किसको खिलाते हो? एक किसी वर्कर को खिलाते हो और वही वर्कर क्या बन जाती है? क्वीन बन जाती है। तो वो क्वीन हमेशा जिंदगी भर के लिए अपने पूरे लाइफ में वो सिर्फ रॉयल जेली ही खाती है। तो वो रॉयल जेली उसके लिए कौन बना के देता है? वर्कर ही बना के देते हैं। तो याद रखना कि क्वीन क्या चीज खाती है, वो हनी नहीं खाती, वो रॉयल जेली खाती है। और उसके लिए ये रॉयल जेली कौन बना रहे हैं? सारे के सारे वर्कर्स ही बना रहे हैं रॉयल जेली। वही वर्कर्स हनी बना के डिपॉजिट कर रहे हैं, वही वर्कर्स हनी बी का छत्ते का ख्याल रख रहे हैं, ध्यान रख रहे हैं। समझ रहे हो? तो ज्यादा करके काम कौन कर रहा है? वर्कर कर रहे हैं। क्वीन का काम कुछ भी नहीं है, वो सिर्फ रिप्रोड्यूस करेगी, नए नए बच्चे रिप्रोड्यूस करेगी। और ड्रोन का काम क्या है? खाली मेटिंग करना है। वो बस क्वीन के पीछे पीछे जाएगा और जब उसको चांस मिलेगा तब वो क्वीन के साथ मीटिंग करेगा। तो हमारा पहला पॉइंट मैंने बताया क्वीन डिप्लॉयड है। दूसरा पॉइंट बताया कि फीमेल क्या है? फर्टाइल, मतलब वो बच्चे प्रोड्यूस कर सकती है, रिप्रोड्यूस कर सकती है। वो क्या खाती है? रॉयल जेली खाती है। कौन बनाता है उसके लिए रॉयल जेली? सारे के सारे वर्कर बनाते हैं। ये अंडे दोनों भी तरीके का दे सकती है, फर्टिलाइज भी और अनफर्टिलाइज भी। तुमको ये पॉइंट बताने के लिए मैंने यही बताया।
ये देखो, क्वीन दोनों भी तरीके के अंडे दे रही है। ये हो गया अनफर्टिलाइज वाला क्योंकि ये फर्टिलाइज नहीं हुआ, और ये हो गया फर्टिलाइज ओवम क्योंकि ये आगे जाके फर्टिलाइज हो रहा है। तो इसको मैं फर्टिलाइज ओवम कहूँगा, इसको मैं क्या कहूँगा, अनफर्टिलाइज ओवम। तो ये दोनों भी ओवम कौन प्रोड्यूस कर रही है, क्वीन ही तो प्रोड्यूस कर रही है ना। बोलो ये समझ में आया?
Yes sir.
और सॉरी सॉरी, इसका लाइफ स्पैन कुछ साल तक है, दो से पांच साल, मैंने महीने बताए थे। क्वीन का साइज बड़ा होने के से इसका लाइफ स्पैन कुछ दो से तीन साल या चार साल पांच साल तक भी जाता है। तो क्वीन का लाइफ स्पैन सबसे ज्यादा है, टू टू फाइव ईयर्स। और मैंने क्या बोला था, हाइव, हाइव का मतलब क्या बताया था मैंने, बताओ? वो मधुमक्खी का जो छत्ता होता है उसे हाइव।
Yes sir.
तो एक पूरे हाइव में, उस पूरे झुंड में एट अ टाइम कोई एक ही क्वीन होगी। इसके मैंने लिखा है सिंगल क्वीन पर हाइव। एक हाइव में, हाइव देखो ऐसा होता है, ऐसे बड़ा सा होता है, और इसमें ऐसे छोटे छोटे हेक्सागोनल कंपार्टमेंट होते हैं, ऐसे ऐसे हेक्सागोनल कंपार्टमेंट होते हैं। आपने अगर देखा होगा तो देखा ही होगा, हेक्सागोनल कंपार्टमेंट होते हैं ऐसे। तो ये पॉइंट हमारा क्लियर हो गया है। बताओ इसमें कुछ डाउट है? आगे बढ़ू?
Yes sir.
ओके। तीसरा, क्वीन के बाद आते हैं ड्रोन। तो ड्रोन क्या होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। और मैंने पहले कहा जो हैप्लॉइड होते हैं वो क्या होते हैं? मेल होते हैं। तो कितने ड्रोन होते हैं पर हाइव पे? 200 से 300, 200 से 300, ऑन एन एवरेज हजार के आसपास हो जाते हैं, कभी कभार हजार के आसपास भी हो जाते हैं, जबकि वर्कर तो 4000 से 6000 थे। ठीक है, 200 से 300 है। किंग्स ऑफ कॉलोनी भी बोलते हैं, क्योंकि सीधी सी बात है, किंग कौन होता है? आदमी होता है, मेल होता है। तो इनको किंग ऑफ कॉलोनीज भी कहते हैं। इनका काम कुछ भी नहीं है, सिर्फ मेटिंग करना है क्वीन के साथ। ये ना ही प्रोटेक्शन करेंगे हनी बी हाइव का, ना ही हनी बनाएंगे, ना ही रॉयल जेली बनाएंगे, ना ही फूल पे बैठकर नेक्टर को सक करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। ये तब खाली बैठे रहते हैं कि जब भी क्वीन फ्लाई लेती है उड़ने के लिए तो सारे मेल ड्रोन क्वीन के पीछे पीछे भागते हैं। तो एक क्वीन के पीछे बहुत सारे मेल जब भागते हैं तो फाइनली कोई एक मेल जब क्वीन के पास पहुँचता है तो वो मेल क्वीन के साथ मीटिंग करता है। क्या करता है? मीटिंग करेगा। तो वो टाइम पे फीमेल क्या हो जाएगी? प्रेग्नेंट हो जाएगी। बट जिस मेल ने फीमेल के साथ मीटिंग किया है, इसका मतलब उस मेल का स्पर्म निकल के फीमेल में जा रहा है, उसका स्पर्म निकल के फीमेल में जा रहा है, तो वो टाइम पे क्या होता है ना, मेल का एब्डोमेन रप्चर हो जाता है। उस टाइम पे मेल का जो एब्डोमेन है वो रप्चर हो जाता है, फट जाता है, जिससे उस मेल की डेथ हो जाती है। इसलिए जब भी जब क्वीन उड़ती है तो सारे के सारे मेल फी, उस फीमेल के साथ मेटिंग करने के लिए पीछे पीछे जाते हैं। इसके लिए उस फ्लाइट को, मेल की वो जो फ्लाइट होती है क्वीन के पीछे, उस फ्लाइट को हम सुसाइड फ्लाइट कहते हैं या नप्शियल फ्लाइट कहते हैं। नप्शियल का मतलब है आगे जाके कोई मेल डेड होने वाला है। जो मेल फीमेल के साथ मीटिंग करेगा वो मेल का डेथ होने वाला है। क्यों? क्योंकि मेटिंग के टाइम पे जब वो मेल का स्पर्म निकलेगा तो उसके वजह से उसका एब्डोमेन रप्चर हो जाएगा और उस मेल की डेथ हो जाएगी after reproduction, after mating, sorry after mating. इसके लिए जो सारे के सारे मेल उस क्वीन के पीछे भाग रहे हैं, वो जो फ्लाइट ले रहे हैं फीमेल के पीछे, उस फ्लाइट को, मेल के उस फ्लाइट को हम कहते हैं सुसाइडल फ्लाइट या नप्शियल फ्लाइट। और ये फ्लाइट किसके लिए होता है? मीटिंग पर्पस के लिए होता है। और मैंने यहाँ पे लिखा भी है, once they release gamete they die. जैसे ही गैमेट मतलब जैसे ही स्पर्म उनके बॉडी से निकलता है उनकी डेथ हो जाती है, क्योंकि एब्डोमेन रप्चर हो जाता है। रप्चर मतलब फट जाता है एब्डोमेन। तो ये लास्ट पॉइंट समझ में आ रहा है आपको, ये वाला
Yes sir.
कि मेटिंग करने के तुरंत बाद मेल की डेथ हो जाती है, जिस मेल ने मेटिंग किया है। और मैं तुमको ये भी बताया था कि उनको हम किंग ऑफ कॉलोनी कहते हैं, दे डेवलप बाय पार्थेनोजेनेसिस। याद करो मैंने ये वाले स्लाइड पे बताया था, टेंथ स्लाइड पे, कि कोई भी मेल किस प्रोसेस के जरिए बनता है, पार्थेनोजेनेसिस के जरिए बनता है, क्योंकि जो एग फर्टिलाइज नहीं हुआ है वही एग आगे जाके मेल बन जाएगा, ड्रोन बन जाएगा। तो उस एग से लेकर ड्रोन बनने तक की प्रक्रिया को हम कहते हैं पार्थेनोजेनेसिस। आई बात समझ में? ये
Yes sir.
जितने भी मेल बन रहे हैं ना वो सब पार्थेनोजेनेसिस के जरिए बन रहे हैं।
ये एक डेवलपमेंटल प्रोसेस है ये। तो ये वाली पॉइंट भी हो गई। और एक चीज बताया यहाँ पे कि ड्रोन्स लैक स्टिंग्स, स्टिंग्स मतलब डंक, उनको डंक नहीं होता है काटने के लिए या नेक्टर को सक करने के लिए, स्टिंग्स नहीं है उनको। And even they lack structure for pollen collection. Pollen grains पता है ना आप लोगों को, फूल पे होता है, फ्लावर्स पे। तो जब भी कोई भी हनी बी फ्लावर्स पे बैठती है तो उसके पैरों पे पोलन लग जाते हैं। जैसे कि मैं तुमको यहाँ पे बताता हूँ, जैसे कि मान लो कि ये एक फ्लावर है और ये फ्लावर में से ये निकला हुआ है और इसमें देखो ये पोलन, तो जब भी हनी भी इसके ऊपर बैठती है, ठीक है, तो वो इधर बैठेगी तो उसके पैरों पे क्या लग जाएगा, पोलन ग्रेन। देखो ये सबके अंदर पोलन ग्रेन्स होता है, तुम लोगों ने बॉटनी में पढ़ा होगा। तो ये पोलन ग्रेन्स निकल के जब हनी भी दूसरे फ्लावर पे बैठती है तो वो पोलन ग्रेन एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पे ट्रांसमिट हो जाते हैं। पढ़ा है ना बॉटनी में?
Yes sir.
तो इसका मतलब हनी भी एक गुड पॉलिनेटर में बोल सकता हूँ कि नहीं, कि हनी भी क्योंकि पोलन ग्रेन्स को एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पे डाल रही है, मतलब वो एक अच्छी पॉलिनेटर है क्योंकि वो पॉलिनेशन करवा रही है। और पॉलिनेशन का मतलब तुम लोगों को पता है, transfer of pollen grains from anther to stigma. तो ये दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा पे जा रही है और ये कोई दूसरा फ्लावर है। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो क्या मैं हनी बी को एज अ पॉलिनेटर के तौर पे बोल सकता हूं कि नहीं,
Yes sir.
कि हनी बी के वजह से पॉलिनेशन होता है, पॉलिनेशन की वजह से प्लांट्स के नए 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 नया नया प्लांट रिप्रोड्यूस होता है। तो हनी बी के वजह से जो यील्ड है, खेती बाड़ी है, प्लांट का ग्रोथ बढ़ेगा कि कम होगा? बढ़ेगा, क्योंकि नया नया प्लांट रिप्रोड्यूस होगा।
बढ़ेगा।
तो जितना ज्यादा हनी बी होगा उतना ज्यादा पोलन ग्रेन ट्रांसफर होगा, उतना ज्यादा नया नया प्लांट सीड बनेगा और उस सीड से नया नया प्लांट बनेगा।
तो मैंने वही कहा कि ड्रोन को स्टिंग नहीं है, स्टिंग नहीं होने के से और इवन पोलन कलेक्शन भी नहीं करते ड्रोन। पोलन ग्रेन्स को यहाँ से वहाँ करने का काम भी नहीं, वो भी वर्कर का ही होता है, क्योंकि वर्कर के अंदर पोलन्स को कलेक्ट करने के लिए छोटे-छोटे स्टिंग्स होते हैं, छोटे-छोटे कांटे कांटे होते हैं, जिसको हम कूम्स कहते हैं। कूम्स, हम उनको क्या कहते हैं? कूम्स, कूम्स कहते हैं। और इस कूम्स के अंदर वो कांटे जो होते हैं उसके पैरों पे, उसमें वो पोलन ग्रेन्स चिपक जाते हैं, और चिपकने की वजह से जब वो हनी भी किसी दूसरे फ्लावर पे जाती है तो वो पोलन ग्रेन भी उसके स्टिग्मा पे चला जाता है। तो इसमें ना ही वो कूम्स होते हैं, lack, lack structure for pollen collection, मतलब उसको हम कूम्स कहते हैं। कूम्स क्या होते हैं? पैरों पे छोटे-छोटे कांटे होते हैं, तो जब भी हनी भी बैठती है तो उन कांटों के अंदर वो पोलन ग्रेन्स फंस जाते हैं, और जब वो उधर से उड़ के दूसरी जगह जाएगी तो उससे पोलन ग्रेन्स भी माइग्रेट हो जाएँगे। तो इसमें ना ही कूम्स है पोलन को कलेक्ट करने का, और ना ही डंक है, स्टिंग्स भी नहीं है इनके अंदर। ये पॉइंट समझ में आया?
Yes sir.
और एक फंक्शन तुमको ऑलरेडी बताया था कि इनका एक ही काम है, मेटिंग करना। मेटिंग करना मतलब किसको फर्टिलाइज करना? क्वीन को फर्टिलाइज करना। ये हो गया ड्रोन। एक दिन में लगभग 12 से 14 बार फ्लाइट लेते हैं। जब जब क्वीन उड़ेगी तब तब उसके पीछे ड्रोन वर्कर्स भागेंगे। नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं वर्कर के बारे में। वर्कर के बारे में देखोगे तो ये भी डिप्लॉयड है, फीमेल है, बट स्टराइल है और साइज में छोटे हैं। स्टराइल बोला मतलब ये लोग रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते, क्योंकि इनका बॉडी इतना छोटा है कि ज्यादा बे-, बेबीज को रख ही नहीं सकते। इनका ही काम होता है पोलन को यहाँ से वहाँ करना, हनी भी देना, रॉयल जेली बना के क्वीन को देना, प्रोटेक्शन करना हाइव का। इनका लाइफ स्पैन सबसे छोटा होता है। स्टिंग होते हैं इनको, बट उनको एक ही बार यूज किया जा सकता है। डंक है काटने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए, पर अगर उन्होंने अपने डंक का इस्तेमाल किया तो उनका माउथ पूरा रप्चर हो जाएगा, फट जाएगा। अगर उन्होंने एक बार काट लिया तो निकालने पर इनका डंक जो होता है वो उनके माउथ को रप्चर कर देगा। मतलब मान लो कि एक बार इन्होंने काटा किसी को तो इनका डंक जो है ना वो सामने वाले के अंदर तो फंस जाएगा, पर इनका डंक इतना पतला होता है कि इनका पूरा माउथ जो है वो पूरा रप्चर फट जाएगा, जिसके से इनकी डेथ हो जाती है। तो ये अपने डंक को, अपने स्टिंग को एक ही बार यूज कर सकते हैं।
और पोलन बास्केट भी है इनके ऊपर, जो मैं तुमको कूम्स नहीं कह रहा था, पैरों पे छोटे छोटे कांटे। और बास्केट मतलब छोटा सा एक पाउच जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसमें ये पोलन ग्रेन्स को कलेक्ट भी करते हैं। तो इनको स्टिंग्स भी है, कूम्स भी है और पोलन बास्केट भी है, कांटे भी है, छोटा छोटा पाउच भी है पोलन ग्रेन्स को रखने के लिए, पोलन ग्रेन्स को फंसाने के लिए कांटे भी है जिसे हम कूम्स कहते हैं, और इवन स्टिंग्स भी है, बट स्टिंग्स इसको एक ही बार यूज कर सकते हैं। जबकि ड्रोन में ना ही स्टिंग्स था, ना ही कूम्स था और ना ही पोलन बास्केट था। पोलन बास्केट क्या होता है? एक छोटा सा पाउच होता है जिसमें पोलन ग्रेन्स को कलेक्ट किया जाता है। कूम्स क्या होता है? कांटे होते हैं जिसमें पोलन ग्रेन फंसते, चिपक जाते हैं। तो ये दोनों भी मेल में नहीं था और इवन स्टिंग्स भी नहीं था ड्रोन के अंदर। इसमें स्टिंग्स भी है और पोलन बास्केट भी है। इनका काम क्या है? हनी को कलेक्ट करना, नए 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 बच्चों की देखभाल करना, ओके, और अपने बी हाइव को साफ सुथरा रखना, कोम्स को क्लीन करके रखना, ये सारी चीजें। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको स्पीशीज याद रखनी है। ये जीनस, ये species, Apis indica Indian bee, क्योंकि इंडिया में पाई जाती है। Apis dorsata rock bee, Apis florea little bee, size में सबसे छोटी होती है, सुंदर दिखती है। बट एपिस मेलीफेरा, इसको यूरोपियन बी बोलते हैं, ये बड़ी शांत स्वभाव की है, काटती नहीं है ज्यादा, समझ रहे हो? तो इसका नेचर कैसा है? एकदम सॉफ्ट। तो ये चार में से अगर किसी को एपीकल्चर करना है तो वो कौन सा स्पीशीज का हनी भी यूज करेगा? एपिस मेलीफेरा वाला स्पीशीज यूज करेगा, क्योंकि एपिस मेलीफेरा वाले जो स्पीशीज होते हैं वो ज्यादा वायलेंट नहीं होते, जंगली नहीं होते। वायलेंट का मतलब क्या? जो ज्यादा अग्रेसिव होते हैं, जो काटने को देखते हैं। तो ये तीनों के तीनों अग्रेसिव है। अग्रेसिव मतलब वो वाले हनी भी काटते हैं ज्यादा करके, पर ये वाले जो हनी भी होते हैं वो बड़े ही शांत स्वभाव के होते हैं। तो याद रखिए कि इसमें से क्वेश्चन क्या आएगा कि एपीकल्चर करने के लिए कौन सी हनी भी ज्यादा यूज की जाती है, तो एपिस मेलीफेरा। मेलीफेरा वर्ड आता है मेलोडी से, मेलोडी मतलब शुगरी, शुगर मतलब मीठे स्वभाव के, शांत स्वभाव के। इसको यूरोपियन बी भी कहते हैं, जबकि बाकी के बी जो है वो वायलेंट है। बताइए ये समझ में आया आपको?
Yes sir.
अब यहाँ पे लिखा है keeping bee hives in the crop yield. Bee hive मतलब मधुमक्खी के छत्ते को रख दो खेत में, क्रॉप यील्ड मतलब खेत में रख दो। अब तुमको पता है कि खेत में अनाज उगा है, पेड़ पौधे फूल कलियाँ खिली हुई है, तो ये सब पहले से ही बना हुआ है। आपने क्या किया, एक रेडीमेड हनु, एक रेडीमेड मधुमक्खी का छत्ता बीच में लाके रख दिया।
ठीक है, मधुमक्खी का छत्ता अपने बीच में लाके रख दिया जो कि एक रेडीमेड है, और आसपास खेत खलियान है जिसमें अच्छे अच्छे फूल पेड़ पौधे उगे उगे, बगीचे हैं। तो अपने आप हनी भी तो आएगी, और हनी भी आएगी तो वो फूल पे बैठेगी, फूल में से रस को लेगी। पर उसको एक फायदा ये है कि आपने एक रेडीमेड बनाया हुआ मधुमक्खी का छत्ता रखा हुआ है, आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल बी हाइव रखा है आपने, जिस, जो कि लकड़ी का बना हुआ है, वुडन बॉक्स। ये देखिए यहाँ पे ये आर्टिफिशियल, इसमें बहुत सारे छेद होंगे, बहुत सारे छेद होंगे इसमें, जहाँ से हनी भी अपने अंदर का हनी इसमें डिपॉजिट करेगी। तो हनी भी बड़ी खुश हो जाती है, उसको रेडीमेड मधुमक्खी का छत्ता मिल गया, आसपास ज्यादा दूर दौड़ना भी नहीं है, आसपास पेड़ पौधे फूल कलियाँ खिली हुई है। उस पूरे फील्ड को हम कहते हैं अपायरी। क्या कहते हैं उसको? अपायरी कहते हैं। देखो लिखा भी हुआ है, इसको पूरा हम अपायरी कहते हैं, या हिंदी में हम इसे खादी कहते हैं। मतलब हमने एक रंगमंच रचा हुआ है। रंगमंच रचा हुआ है मतलब हनी बी को प्रसन्न करने के लिए, खुश करने के लिए हमने उस एरिया में पानी रखा है, उस एरिया में फल फूल पेड़ पौधे उगाए, कलरफुल अलग अलग रंग बिरंगी कलर की फूल उगाई है, ताकि हनी भी आए तो अट्रैक्ट हो सके। खुशबूदार अच्छी खुशबू वाली फल फूल उगाए हुए, बहुत सारी फूल उगाए, पानी रखा है, और एक आर्टिफिशियल बनाया हुआ इंसान का मधुमक्खी का छत्ता उस खेत के एकदम बीचों बीच रख दिया है। तो इससे क्या होगा कि हनी भी आएगी, अट्रैक्ट होगी, फूल पे बैठेगी, फूल में से रस को लेगी और उस वुडन बॉक्स में जाके हनी बना के डिपॉजिट करेगी। एक बार ये बॉक्स पूरा भर जाता है तब इंसान आएगा और बाद में उसमें से आग फायर वगैरह दिखा के हनी बी को हटा के हनी ले लेगा। इसी कल्चर को हम कहते हैं एपीकल्चर या बी कीपिंग कहते हैं। अब ये करने के लिए एक पर्सन को पता होना चाहिए कि किस मौसम में ये करना है, कौन सा मौसम ज्यादा सूटेबल है ये सब करने के लिए। उसको नॉलेज होना चाहिए कि कौन सा फूल उगाना है, कौन से क्वालिटी का हनी भी सिलेक्ट करना है, समझ रहे हो? उसको एक प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए कि कैसे हनी को इसमें से एक्सट्रैक्ट करना है। तो कोई भी ऐसा नहीं है कि ये जॉब कर सकता है, मतलब इसके लिए थोड़ा सा नॉलेज चाहिए, थोड़ा सा स्किल चाहिए।
अब ये एक पार्ट टाइम जॉब हो सकता है कई किसानों के लिए, क्योंकि किसान लोग भी खेत में ही होते हैं। खेत में ही दिन भर काम कर रहे होते हैं, हल चला रहे होते हैं, राइट, धान उगा रहे होते हैं। तो अगर किसान भी एक आर्टिफिशियल हनी भी कोम बना के खेत में रख दे तो उसका भी काम हो जाएगा, उससे भी हनी मिलेगा जो मार्केट में बेच के पैसे कमा सकता है। तो हम कह सकते हैं कि ये भी एक टाइप का जॉब एम्प्लॉयमेंट है, एक टाइप का जॉब अपॉर्चुनिटी दे रहा है, एक टाइप का पार्ट टाइम जॉब दे रहा है किसको, फार्मर्स को। तो ये भी एक अच्छा ऑक्यूपेशन है, क्योंकि मैंने आपको बताया हनी की बहुत सारी यूज है। सबसे ज्यादा यूज हनी की होती है मेडिसिन बनाने में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यहाँ पे मैंने लिखा है कि हनी बी को, हनी बी हाइव मतलब आर्टिफिशियल बनाया हुआ हाइव को हमने खेत में रख दिया फ्लावरिंग सीजन में। सीधी सी बात है, उस खेत में बहुत सारे फूल पेड़ पौधे उगे होने चाहिए ताकि हनी भी अट्रैक्ट हो सके, अच्छी खुशबूदार वाली फूल होनी चाहिए वहां पे। इससे क्या होगा, हनी भी अट्रैक्ट होगी और वो हनी भी एक फूल से दूसरे फूल पे जाएगी, दूसरे फूल से तीसरे फूल पे जाएगी, ऐसे करते करते पॉलिनेशन होगा और पॉलिनेशन होने से प्लांट प्रोडक्शन बढ़ेगा कि कम होगा, बताइए।
बढ़ेगा।
इसके लिए मैंने लिखा इंक्रीज यील्ड। यील्ड मतलब धान, अनाज, इससे अनाज में भी बढ़ोतरी होगी, साथ ही साथ हनी भी ज्यादा बनेगा, क्योंकि उसे सब रेडीमेड मिल रहा है, उसे दूर दूर जाना नहीं पड़ रहा है फल फूल लेने के लिए, उसे हनी भी हाइव बनाने की जरूरत नहीं पड़ रही है, सब कुछ उसको आसपास ही मिल रहा है। तो हनी भी ज्यादा बनेगा और अनाज का भी ज्यादा उत्पाद होगा। बी डांस, अब देखो यहाँ पे कुछ बताया है कि हनी भी आपस में एक दूसरे से कैसे कम्युनिकेट करती है। अगर एक हनी बी को दूसरे से कुछ कम्युनिकेट करना है तो कैसे करते हैं वो लोग? हमारी तरह जुबान तो है ही नहीं बात करने के लिए, तो वो लोग डांस करती है। अगर वो हनी भी ऐसे डांस कर रही है, फिर ऐसे, फिर ऐसे, मतलब पहले घड़ी के डायरेक्शन में क्लॉकवाइज, फिर एंटी क्लॉकवाइज, तो वो दूसरे हनी बी को यह बताना चाह रही है कि इतने दूर पे खाना है। मतलब ये वाला डांस इंडिकेट करता है कि वो हनी बी, ये हनी बी ये ऐसे डांस करेगी। देखिए ये जो ऐसे डांस कर रही है, फिर ऐसे आके, ये ऐसे डांस कर रही है, पहले क्लॉकवाइज फिर एंटी क्लॉकवाइज, तो ये इसको राउंड डांस कहते हैं। और ये राउंड डांस है वो ये बता रही है कि खाना इतने दूर पर है, डिस्टेंस ऑफ फूड बता रही है, डायरेक्शन ऑफ फूड नहीं, सॉरी डिस्टेंस ऑफ फूड बता रही है, डायरेक्शन ऑफ फूड को रब कर दो। तो हनी बी का इस तरह के का कम्युनिकेशन, इस तरह से हनी बी दूसरे हनी बी के साथ कम्युनिकेट करती है डांस करके, ऐसे ऐसे दिखा के वो दर्शा रहा है कि वो हनी बी ये बताना चाह रही है कि खाना उतना दूर है या आसपास है कि नहीं। उसके इस टाइप के कम्युनिकेशन को किसने Study किया था? उस साइंटिस्ट का नाम है Karl von Frisch. Karl von Frisch ने Study किया था कि अगर हनी बी इस तरह से राउंड डांस करती है, मतलब ये हनी बी बाकी के हनी बी को ये बताना चाह रही है कि इतने दूर पर खाना है, मतलब पेड़ पौधे फल फूल पानी है। बोलो ये समझ में आ रहा है?
Yes sir.
तो यहां पे मैंने लिखा है कि ये जो हनी बी है, they perform a special type of dance in a pattern for communication. एक स्पेशल टाइप का डांस करते हैं आपस में एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए। दूसरा, इसे हम कहते हैं वेगल डांस। तो ये जो वेगल डांस होता है वो किस तरह से होता है, देखिए, पहले ऐसे जाएंगे, फिर ऐसे आएंगे, फिर वहीं से जाएंगे, फिर ऐसे आएंगे, फिर ऐसे जाएंगे, फिर देखिए मैं बता रहा हूं, ऐसे गए, फिर इधर जाएंगे, फिर ऐसे जाएंगे और फिर इधर आएंगे। समझ में आई बात? ऐसे गए तो इधर आए, फिर ऐसे गए तब इधर आए। इसको हम वेगल डांस कहते हैं। ये देखिए, ये इधर गए, फिर ये इधर गए, फिर ये इधर गए, फिर ये इधर गए। बताओ ये समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये है वेगल डांस। अगर वो इस तरीके का डांस करते हैं तो ये बता रहा है कि वो ये बताना चाह रही है कि किस दिशा में खाना है, खाना किस दिशा में है, उस दिशा में वो लोग ऐसे मूव करते हैं। ये उनका ही लैंग्वेज है आपस में एक दूसरे से कम्युनिकेट करने का। बोलो ये समझा कि नहीं समझा आपको? ये मेरा,
Yes sir.
तो इसको वेगल डांस कहते हैं हम। इसके मैंने इधर लिखा है ये वन, ये टू, ये थ्री, फिर ये वापस से फोर और फिर ये फाइव, समझ रहे हो? इस तरह से। तो अगर वो राउंड डांस करते हैं तो उससे पता चलता है कितना डिस्टेंस पे, वेगल डांस करते हैं तो उससे पता चलता है कि कितने, किस दिशा में खाना है। नेक्स्ट, बी कीपिंग। अब किसी को भी अगर बी कीपिंग करना है तो उसको किस किस चीज का नॉलेज होना चाहिए। सबसे पहले उसे नॉलेज होना चाहिए कि अगर बी कीपिंग करना है तो किस टाइप का फूल उगाए, मौसम क्या होना चाहिए, सीजन का नॉलेज होना चाहिए कि इस सीजन में ये फूल उगता है। ऐसा नहीं है कि कोई भी फूल उगा दो और हनी भी अट्रैक्ट हो गई। सबसे पहले उसको ये पता होना चाहिए कि अगर मैं ये वाले टाइप का हनी भी ले रहा हूं तो ये वाले टाइप की हनी भी इस टाइप के फूल से अट्रैक्ट होती है, तो ये वाला फूल मुझे इस मौसम में उगाना चाहिए। तो उसे सीजन का नॉलेज होना चाहिए किस सीजन में कौन सा फूल उग रहा है और उस फूल में कौन से टाइप की हनी भी अट्रैक्ट होती है, क्योंकि चार टाइप की हनी भी हमने पढ़ी है। तो क्रॉप, अवेलेबिलिटी ऑफ क्रॉप कि क्या अनाज और धान खाना पीना कैसा चाहिए वो टाइप के हनी बी को, फ्लावर कैसे टाइप के होने चाहिए, श्रब, श्रब्स मतलब पौधे होते हैं, जो पौधे छोटे छोटे जो पौधे होते हैं उन्हीं को श्रब्स कहते हैं हम। वेजिटेबल्स, तो उसका नॉलेज होना चाहिए कि भाई इस सीजन में ये टाइप के वेजिटेबल्स, क्योंकि वेजिटेबल्स भी कलरफुल होते हैं, टमाटर लाल होता है, है कि नहीं, हरा कलर का होता है, तो colourful vegetables, colourful flowers, colourful fruits, ये सब का नॉलेज होना चाहिए उसे, ताकि उसे पता चले कि भाई कैसे टाइप का पेड़ पौधा उगाए कि हनी भी अट्रैक्ट हो कलर को देख के। फ्लावर उगा रहे हो तो उसकी खुशबू भी होती है, तो ये सब चीज से हनी भी अट्रैक्ट होती है। तो उसको नॉलेज होना चाहिए कि कौन से टाइप का प्लांट उगाना चाहिए। उसको नॉलेज होना चाहिए नेचर ऑफ हनी बी का, कि अगर वो चाहता है कि हनी भी उगा, हनी चाहिए अगर उसे, तो वो कौन से टाइप का हनी बी सिलेक्ट कर रहा है, इंडियन भी ले रहा है, रॉक भी ले रहा है कि यूरोपियन भी ले रहा है। बताइए सबसे ज्यादा यूज कौन सा हनी बी होता है? एपिस मेलिफेरा, जिसको हम बोलते हैं यूरोपियन बी। तो यूरोपियन बी जो होता है वो सबसे सॉफ्ट नेचर के होते हैं, ज्यादा काटते नहीं है वो लोग। तो उसको वो भी नॉलेज होना चाहिए कि हनी बी का क्या नेचर है, कैसा बिहेव कर रही है। सिलेक्शन ऑफ सूटेबल लोकेशन, किस लोकेशन पे कर रहा है, ज्यादा हाई एल्टीट्यूड पे तो नहीं करना चाहिए। जो लोग बहुत ऊंचाई पे रहते हैं जैसे लेह लद्दाख, अगर वहां पे देखो तो इतना हाई एल्टीट्यूड पे कोई इंसेक्ट वगैरह जल्दी जाता नहीं है, इंसेक्ट ज्यादा ऊपर उड़ते भी नहीं है। तो आप देखिए कि उससे अगर कोई एपीकल्चर करने को देख रहा है तो क्या उसका जो लैंड है वो समुद्र के नजदीक है क्या, क्योंकि समुद्र के नजदीक भी ये सब चीज नहीं होता। मतलब लोकेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या लोकेशन है, आसपास ज्यादा गर्मी नहीं होनी चाहिए, ज्यादा ठंडी नहीं होनी चाहिए, ज्यादा ऊंचाई नहीं होनी चाहिए, समझ रहे हो, आसपास समुद्र नहीं होना चाहिए, एक ब्यूटीफुल सा ऐसा माउंटेन्स के बीच में होना चाहिए ये सब चीज।
Catching of hive of swarm, swarm मतलब हनी बी के बच्चों को पकड़ना। मतलब कई लोग क्या होते हैं कि हनी बी को ऐसे पकड़ते हैं झाल में, झाल में पकड़ते हैं और जहाँ पे ये करना चाहते हैं वहाँ पे <clears throat> खोल देते हैं ताकि सारे हनी बी वहाँ पे फैल जाए। या हनी बी के कैसे पकड़ना है हनी बी को, उसका भी वो लोग, क्योंकि हनी बी से भी हमको बहुत चीजें मिलती है। हनी बी का वेनोम जो होता है ना, जहर, वो काम आता है मेडिसिन वगैरह बनाने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ हनी ले रहे हैं, हमको हनी के साथ साथ हमको उसका जो मधुमक्खी का जो छत्ता होता है ना, बी वैक्स, वो बी वैक्स भी मेडिसिन बनाने के लिए काम आता है। सोप, परफ्यूम, अगरबत्ती, ये सब बनाने के लिए काम आता है, क्योंकि उसकी भी अपनी एक खुशबू होती है, उसका भी अपना एक फ्रेग्रेंस होता है। तो वो म-, जो बी वैक्स होता है उसका भी यूज है, हनी का भी यूज है। इवन वर्कर्स लोग रॉयल जेली बनाते हैं ना, रॉयल जेली, वो रॉयल जेली भी कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में फेशियल क्रीम्स वगैरह बनाने के लिए काम आता है। कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है उसकी, कि छोटे छोटे पिंपल्स आने नहीं देगा चेहरे पे या स्किन पे। Anti fungal, anti bacterial property भी होती है, जो बैक्टीरिया को किल कर सकता है या स्किन पे का फंगल इंफेक्शन को किल कर सकता है। तो ये, ये सब होता है उसमें। इवन वेनोम, वेनोम तो मैंने तुमको पहले बोला, जहर। इसके लिए हम हनी बी को, इसके लिए हमको इस एपीकल्चर से हनी मिलने के साथ साथ बहुत सारी चीजें मिल रही है। पोलन्स मिलेंगे, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे पोलन्स होते हैं, तो आपको पोलन्स मिलेगा, आपको हनी बी का वैक्स मिलेगा, जिससे वो वैक्स आप कॉस्मेटिक इंडस्ट्री, सोप इंडस्ट्री में या अगरबत्ती वगैरह इंडस्ट्री में यूज कर सकते हो, क्योंकि उसका भी अपना एक महक होता है, खुशबू होता है, समझ रहे हो। वेनोम मिलेगा, वेनोम जो होता है वो मेडिसिन बनाने के लिए काम आता है। तो कैचिंग, कैचिंग मतलब पकड़ना, of hive of swarm, swarm मतलब मधुमक्खी के छत्ते में जो उसके बच्चे हैं उसको हम बोलते हैं swarms, a group of insects, छोटे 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 छोटे, उनको पकड़ना, उसका नॉलेज होना चाहिए उनको कि किस तरह से उनको पकड़ना है ताकि वो काट ना ले। अब देखिए, अगर कोई भी हनी बी कल्चर कर रहा है तो मधुमक्खी का वो जो छत्ता है, जो उसने आर्टिफिशियल हनी बी हाइव बनाया था, तो उसमें से कैसे हनी निकालना है उसका टेक्निक उसको आना चाहिए। ग्लव्स पहनना है, कैसे निकालना है, ताकि कोई हनी बी डैमेज भी ना हो और वो हनी बी काटे भी ना, समझ रहे हो। तो उसका एक स्किल होता है, तो उसको वो स्किल का भी नॉलेज होना चाहिए। कलेक्शन ऑफ हनी, हनी कैसे निकालना है और बी वैक्स कैसे निकालना है बिना हनी बी को नुकसान पहुँचाए।
बिना हनी बी को और खुद को भी नुकसान पहुंचाए कैसे उसे हनी निकालना है, ये इसका उसको एक टेक्निक पता होना चाहिए, स्केल पता होना चाहिए। और यहाँ पे हनी बी के स्वार्म्स को पकड़ना, स्वार्म्स मतलब छोटी छोटी हनी बी जो होती है उनको पकड़ना, उसका भी एक टेक्निक होना चाहिए, उसको पता होना चाहिए। क्योंकि आप हनी बी के बच्चों को भी क्यों पकड़ रहे हो, क्योंकि आपको वहाँ से पोलन ग्रेन्स मिलेगा, वेनॉम मिलेगा, जहर मिलेगा उनका मेडिसिन वगैरह बनाने के लिए। बताओ ये पॉइंट समझ में आया आपको?
Yes sir.
ठीक है। और यहाँ पे मैंने वही चीज लिखा है कि किसी वुडन बॉक्स को, ये वुडन बॉक्स है जो कि हमने आर्टिफिशियल बनाया हुआ हनी बी कोम्ब है, बी हाइव है, आर्टिफिशियल बी हाइव। मैं इधर लिख भी दे रहा हूं, this is artificial bee hive. तो ये आर्टिफिशियल बी हाइव हमने यहाँ पे रखा है। तो इसके अंदर बहुत सारे चेंबर है, आप देख सकते हो कि एक चेंबर, दूसरा चेंबर, तीसरा चेंबर, ऐसे चेंबर है। और हर चेंबर के अंदर है ना इनलेट एंड आउटलेट मिलेगा। ये आपको क्या मिला, इनलेट। इनलेट मतलब क्या कि यहाँ से अंदर आएँगे, ये इनलेट है। और यहाँ पे क्या होगा, आउटलेट होगा, यहाँ पे, यहाँ से बाहर। तो हर चेंबर का अपना इनलेट और अपना आउटलेट होगा, हर चेंबर का, हर चेंबर का अपना इनलेट और अपना आउटलेट होगा, इस तरह से। ये आउटलेट, ठीक है। और मैंने क्या बोला कि हर चेंबर में एक इनलेट और एक आउटलेट होगा। और इस पूरे रंगमंच को हम अपायरी कहते हैं कि हमने पानी रखा है खेत में, फूल पौधे सब उगाए हैं और बीचों बीच हमने ये रखा हुआ है हनी बी को अट्रैक्ट करने के लिए। और हिंदी में हम इसे खादी भी कहते हैं, ये जरूर याद रखिए, अपायरी, ठीक है। इस तरह से हनी बी की जाती है। और एक लास्ट पॉइंट, बी कीपिंग की जाती है। लास्ट पॉइंट जो है उसमें हमने पढ़ा है इंपॉर्टेंस, कि हनी बी का क्या इंपॉर्टेंस है। हनी बी से हमको क्या मिलता है, हनी मिलता है। उसका बी वैक्स जो होता है वो कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में भी काम आता है, इवन मेडिसिन में भी काम आता है।
ठीक है? इवन सोप, कॉस्मेटिक में आ गया सोप इंडस्ट्री, सोप वगैरह, परफ्यूम्स, अगरबत्ती, ये सब बनाने के लिए। ये भी मेडिसिन बनाने के लिए काम आता है। वेनॉम, जहर जो होता है वो भी क्या बनाने के काम आता है? मेडिसिन बनाने के लिए काम आता है। प्रोपेलिस जो होता है ये भी एक केमिकल होता है, ये बी वैक्स से मिलता है हमको, बी वैक्स से, और ये एंटी इंफ्लेमेटरी होता है, मतलब छोटे छोटे पिंपल्स वगैरह आने नहीं देंगे, पिंपल्स वगैरह चेहरे पे आने नहीं देते, इन्फ्लेमेशन नहीं होने देते। इन्फ्लेमेशन का मतलब होता है सूजन, तो ये चेहरों पे सूजन आने नहीं देंगे अगर कुछ भी इंफेक्शन होता है तो, तो ये एंटी इंफ्लेमेटरी है। पोलन्स और रॉयल जेली, रॉयल जेली भी मेडिसिन वगैरह बनाने के लिए काम आता है। वर्कर लोग रॉयल जेली बना के किसी एक वर्कर को दे रहे थे, तो वही वर्कर क्या बन गई आगे जाके? क्वीन। समझ में आई बात? बताइए।
Yes sir.
तो ये आपको याद रखना है। इसके साथ हमारा ये टॉपिक फिनिश्ड होता है। Animal Husbandry में हम लोगों ने पढ़ा पहले Animal Husbandry का मतलब क्या होता है, फिर हमने डेयरी फार्मिंग पढ़ा, डेयरी फार्मिंग में अलग-अलग ब्रीड पढ़े, क्या-क्या मैनेजमेंट करना है, फिर पोल्ट्री फार्मिंग पढ़ा, और फिर हमने ब्रीडिंग पढ़ा कि ब्रीडिंग क्या होता है, फिर हमने, अ, मल्टीपल ओव्यूलेशन एम्ब्रियो ट्रांसफर पढ़ा। लास्ट Lecture में हमने पढ़ा फिशरीज, और अभी हम पढ़े ये एपीकल्चर। तो इसके साथ एक टॉपिक हमारा फिनिश्ड होता है।